Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने एक न्यू चैप्टर की ऑलरेडी शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 10 armed revolutionary movement. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आपको जस्ट मैं याद दिलाना चाहूंगा कि इसके पहले हमने ऑलरेडी दो लेक्चर्स कंप्लीट किए हुए इस चैप्टर के, और ये चैप्टर किस बारे में अगेन फिर से बोलूंगा कि इसमें हम हथियार का इस्तेमाल कर रहे हैं क्रांतिकारी आंदोलन करने के लिए, क्योंकि आप जानते हो एक टाइम था कि गांधी जी ने बहुत बार ट्राई किया, शांति तरीके से नहीं हो रहा था, तो लेकिन कुछ ऐसे भी व्यक्ति थे, गांधी जी का तो जो मेन हथियार था वो तो नॉन वायलेंस था, यानी कि हम कोई भी हिंसा नहीं करेंगे, जो शस्त्र होता है यानी कि जो हथियार होता है, बंदूकें होती हैं, वो सब नहीं उठाएंगे, हम शांति तरीके से आंदोलन करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी व्यक्ति थे जिनका जो तरीका था आज़ादी पाने का वो थोड़ा डिफरेंट था, उनको शस्त्र उठाना पड़ा, उनको हथियार उठाना पड़ा। तो वो कौन-कौन से व्यक्ति थे, क्या उन्होंने किया, ये सभी चीज़ ऑलरेडी दो लेक्चर में डिस्कस किया और आज तीसरा लेक्चर है। और आज हमें दो इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में पढ़ना है। एक तो है गदर मूवमेंट। गदर नाम तो सुना ही होगा, गदर एक पिक्चर बनी थी, लेकिन वो गदर कुछ और था। ये गदर मूवमेंट जो है ये कुछ और है। ये गदर मूवमेंट में एग्जैक्टली क्या हुआ था ये हम डिस्कस करेंगे। और एक काकोरी का कॉन्स्पिरेंसी हुआ था, ये क्या है काकोरी, ठीक है, उत्तर प्रदेश में एक जगह है, तो उसमें क्या एग्जैक्टली हुआ था, ट्रेन को लूटा गया था, किसने लूटा था, उसमें क्या था, ये सब चीज़ मजेदार इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देख लेना दोस्तों, ठीक है। और साथ ही में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तो प्लीज जाइए हमारे वीडियो आप देख सकते हो, पूरा प्लेलिस्ट भी अपडेट है। प्लेलिस्ट में हर चैप्टर हर स्टैंडर्ड के हिसाब से वीडियोस आपको देखने मिल जाएंगे। साइंस पूरा कंप्लीट, मैथ्स पूरा complete, history, geography, civics, political science, हर चीज़ मिल जाएगा, ठीक है। तो अच्छे से देख लेना। सोशल मीडिया पे कनेक्ट होना चाहते हो तो प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, चलो आते हैं टॉपिक के ऊपर। तो आज सबसे पहला हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं दोस्तों, जो हमारा टॉपिक है वो है दोस्तों गदर आंदोलन, यानी कि गदर मूवमेंट। ये जो गदर मूवमेंट है ये एग्जैक्टली है क्या, ठीक है, या फिर ये जो गदर ये वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहली बात ये आपको मैं बता दूं कि ये जो गदर है इसका एक मीनिंग होता है जिसको हम लोग बोलते हैं रिवोल्ट। गदर का एग्जैक्टली मीनिंग जो होता है उसको बोलते हैं रिवोल्ट। और रिवोल्ट का मीनिंग होता है किसी भी चीज से अगर आप घृणा करते हो, यानी कि आप उसके खिलाफ कुछ बोलना चाहते हो, यानी कि अपोजिट बोलते हैं ना हम लोग, अपोजिशन में रह के, तो उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, रिवोल्ट बोलते हैं, यानी कि गदर करना बोलते हैं, ठीक है ना, आप उसके खिलाफ हो, सीधी सी बात है। अब यहां पे हुआ क्या था कि जब <clears throat> फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था, आप जानते हो कि हमारे देश, हमारे देश में नहीं पूरे वर्ल्ड में दो बार वर्ल्ड वॉर हो चुके हैं, world war one, world war two. तो जब पहला विश्व युद्ध हो रहा था तो रिवॉल्यूशनरी वर्क, यानी कि जो ये क्रांतिकारी वाला ये जो वर्क चल रहा था दोस्तों यहाँ पे, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ बहुत ज्यादा तगड़ा हो गया था। और कुछ ऐसे रिवॉल्यूशनरीज थे, उनको ये लगा कि ये जो ब्रिटिश जो है वो कहीं ना कहीं वर्ल्ड वॉर में हिस्सा ले रहा है, वर्ल्ड वॉर वन जो हो रहा है उसमें हिस्सा ले रहा है, कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स के भी बहुत सारे दुश्मन हैं। अब इस चीज का हम फायदा उठा सकते हैं और हमारे इंडिया को आजाद करवाने के लिए कुछ ना कुछ दिमाग जो है उपाय सोच सकते हैं। तो यहां पे हुआ ये था <clears throat> जब ब्रिटिश गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फॉर्म में आ चुकी थी, मोमेंटम था उनके पास, तो यहाँ पे जो रिवॉल्यूशनरी ने सोचा कि क्यों ना हम जो ये पावर है इसको ट्रांसफर करें और बहुत सारे लोगों की हेल्प लेके, यानी कि जो दुश्मन के दुश्मन है उनको अपना दोस्त बना के ब्रिटिश के खिलाफ ही कर दे। जैसे कि आप जानते हो एक कहावत बहुत पुरानी है कि दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त होता है, यानी कि हमारा जो दुश्मन है और उसका जो दुश्मन है वो मेरा दोस्त बन जाएगा, क्योंकि मैं ही अगर उसको उसके खिलाफ और भड़का दूं तो वो उसके खिलाफ हो जाएगा, मैं तो उसके खिलाफ हूं, तो दो लोग मिलकर उसके ऊपर अटैक कर सकते हैं और उसको कमजोर बना सकते हैं। तो इस प्रकार का हमारे कुछ इंडियन रिवॉल्यूशनरी, जो इंडिया के क्रांतिकारी लोग थे, जो आज़ादी चाहते थे, इस प्रकार उन्होंने सोचा। तो यहाँ पे क्या हो गया, <clears throat> बहुत सारे ऐसे जो इंडियंस थे जो बाहर देश रहते थे, यानी इंडिया में नहीं रहते थे, इंडिया के बाहर अमेरिका या फिर कुछ ऐसे यूके हो गए, ऐसे अलग-अलग कंट्रीज में जब रहते थे, तो उन्होंने इस चीज़ को एक बहुत ही अच्छी सुनहरे अवसर के रूप में देखा और उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट किया यहाँ पे। तो इस चीज़ का फायदा उठाने के लिए ये अपॉर्चुनिटी जो थी एक रिवॉल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन की, तो वो रिवॉल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन तैयार किया गया और उस चीज़ का नाम रखा गया गदर। क्या नाम रखा? गदर नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन रखा गया। यानी कि उसमें आपको रिवोल्ट करना है, आपको अपनी नाराजगी व्यक्त करनी है, आंदोलन करना है इस प्रकार से। अब यहाँ पे जो इंडियंस थे जो अमेरिका में रहते थे, कनाडा में रहते थे, <clears throat> जो पूरे विश्व में फैले हुए थे, उनका क्या था कि कहीं ना कहीं से वो इस प्रकार का चीजें करें कि हमारी आज़ादी मिल सके, इंडिया जो है आज़ाद हो सके और वहां पे अपना रिवॉल्यूशनरी का काम कर सके। तो कुछ व्यक्ति थे जिनका नाम मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूंगा, आप लोग नोट डाउन करते जाना एक एक करके। तो एक व्यक्ति थे जिनका नाम था भाई परमानंद, ठीक है, भाई परमानंद करके व्यक्ति थे। एक थे लाला हरदयाल थे, फिर डॉक्टर पांडुरंग थे, ठीक है ना, सदाशिव कन्होजे थे। ये सब कुछ व्यक्ति थे जिन्होंने रिवॉल्यूशनरी के रूप में अपने आप को प्रेजेंट किया था और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर्स भी थे इस ऑर्गेनाइजेशन के, यानी कि ये जो गदर ऑर्गेनाइजेशन था उसके ये सब क्या थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर्स थे। अब यहाँ पे क्या हो गया कि ये जो वर्ड है, ये जो गदर है यहाँ पे, इसका मीनिंग तो आपको मैंने बता दिया, जैसे कि रिवोल्ट है। तो इसमें यहाँ पे क्या हो गया कि ये गदर के अंदर ना जर्नल्स बनाने जाने लगे। जर्नल क्या होता है, जैसे कुछ लिखित चीज होता है, जैसे आप स्कूल में भी आप जर्नल लिखते होंगे, कुछ आपने प्रैक्टिकल किया तो उसका जर्नल लिखा जाता है कि वो प्रैक्टिकल के अंदर क्या-क्या अपैरेटस है, क्या आप यूज करने वाले हो, इसका प्रोसीजर क्या है, इसका कंक्लूजन क्या निकला, लिखते हो ना आप लोग अपने जर्नल में, एक फाइल होती है। उसी प्रकार ये जो गदर ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो आंदोलन चल रहा था, इसका जर्नल मेंटेन किया जाने लगा और उसमें जो भी ब्रिटिश रूल्स था, जो इंडिया के खिलाफ था, क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, ये सब चीज मेंशन किया जाने लगा। और इंफॉर्मेशन अबाउट द जो रिवॉल्यूशनरी काम करते थे, उनकी क्या डेयरिंग है और किस प्रकार से वो काम करते थे, ये सभी चीज मेंशन किया जाने लगा। और किस प्रकार से अपने देश से हम प्यार करते हैं, लव फॉर द नेशन, ये सभी चीज उसमें व्यक्त करने जाने लगे। अ, कुछ लोग हथियार से रिबेल हो चुके हैं, यानी बाकी बन चुके हैं और अपने देश के लिए लड़ रहे हैं। यहाँ पे मैसेज पहुंचाने का जो काम है वो इस गदर नाम के जर्नल के थ्रू किया जाने लगा, ठीक है ना। जर्नल्स भी लिखे जाने लगे और ये जर्नल के थ्रू मैसेज और इंफॉर्मेशन जो है पहुंचाने जाने लगा इंडियंस को। इंडियंस को अगर ये सब चीज मिलेगा तभी तो इंडियंस को जागरूक मिलेगा ना, यानी कि लोगों को यहाँ पे समझ में आएगा, अवेयरनेस क्रिएट होगा, जागरूकता जिसको हम लोग बोलते हैं, वो सब चीज क्रिएट होगा। तो यहाँ पे जो लीडर्स थे, जो गदर ऑर्गेनाइजेशन के लीडर्स थे, उन्होंने सोचा कि अब ये सिचुएशन का हमें क्या करना है, फायदा उठाना चाहिए, क्योंकि ब्रिटिश कहीं ना कहीं वर्ल्ड वॉर में बहुत टेंशन में है, वर्ल्ड वॉर में बिजी भी है, तो इस चीज़ का हमें एडवांटेज उठाना चाहिए। तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया, एक प्लान बनाया और सबसे पहले पंजाब में रिवोल्ट करने का सोचा, यानी पंजाब में गदर करने का सोचा। अब पंजाब में कैसा सोचा उन्होंने कि पंजाब में आप जानते हो कि बहुत सारे ऐसे इंडियन सोल्जर्स हैं, तो कहीं ना कहीं वो क्या करते हैं, ब्रिटिश के अंडर में काम करते हैं। तो उन्होंने उसको अपने साइड ले लिया कि यार आप तो इंडियन सोल्जर्स हो, तो आप ब्रिटिश गवर्नमेंट में भले ही एज ए काम करो, लेकिन आप हो तो इंडियन। तो उसको क्या कर दिया, अपने फेवर में लेके यहाँ पे अपने साथ इस गदर के अंदर, इस रिवॉल्ट के अंदर क्या कर दिया, शामिल कर दिया गया। और एक डिसाइड हुआ यहाँ पे कि एक व्यक्ति थे जिनका नाम था रश बिहारी बोस, ये तो आपने नाम सुना होगा, बहुत फेमस व्यक्ति है। तो रश बिहारी बोस और उनके साथ में एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था विष्णु गणेश, ठीक है ना, विष्णु गणेश पिंगले। तो उन्होंने ये जो गदर था, ये जो पंजाब में जो रिवॉल्ट चल रहा था, वो उनके क्या थे, लीडर थे। कौन, किसकी बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, वापस से नाम लिख देता हूं मैं, रश बिहारी बोस एंड दूसरे क्या नाम था, that is Vishnu Ganesh Pingle, Vishnu Ganesh Pingle. ये दो व्यक्ति ने क्या कर दिया, पंजाब के जो रिवोल्ट था उसको लीड करना शुरू किया, क्योंकि वो सबसे मेन व्यक्ति थे उस टाइम पे यहाँ पे, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया यहाँ पे, अब जैसे कि आप जानते हो कि ब्रिटिश जो है बहुत सारे मतलब ना एक तरीके से खुफिया लोग भी वो लोग रखते थे, क्योंकि ब्रिटिश जो है इतने बेवकूफ़ नहीं थे। क्योंकि अगर देखा जाए, अगर ब्रिटिश बेवकूफ़ होते तो वो इतना डेढ़ सौ साल तक हमारे इंडिया पे राज नहीं कर पाते, बहुत सारे स्ट्रगल करने पड़े तब जाके वो लोग भागे, आज़ादी दिया उनको। तो ब्रिटिश बहुत शाणे थे, ब्रिटिश के अंदर ही बहुत सारे खुफिया लोग प्रेजेंट थे जो इंडियंस थे, पैसे के लिए काम करते थे। तो उन्होंने किसी तरीके से ये जो रश बिहारी बोस और विष्णु गणेश पिंगले जो प्लान बना रहे थे ना रिवोल्ट करने का, ये कहीं ना कहीं से लीक हो गया और पता चल गया ब्रिटिश को। तो ब्रिटिश को जब पता चल गया तो ब्रिटिश तो छोड़ेगा नहीं यार, वो लोग के पास गवर्नमेंट है पूरा, उनके पास हर चीज़ है। तो उन्होंने क्या कर दिया, पूरा ये प्लान को रंगे हाथ पकड़ लिया, प्लान को पूरा एकदम सत्यानाश कर दिया एक तरीके से। और यहाँ पे जो दो मेन व्यक्ति थे इनको पकड़ने की कोशिश की। तो वो टाइम पे क्या हो गया यहाँ पे कि जो पिंगले जो थे, यानी कि ये जो विष्णु गणेश पिंगले थे, वो कैसे न कैसे करके भाग नहीं पाए और वो जो है ब्रिटिश के हाथों द्वारा पकड़े गए। यानी ब्रिटिश ने इनको क्या कर लिया, पकड़ लिया। और ये जो रश बिहारी बोस है वो कैसे न कैसे बच के, ब्रिटिश के हाथों से बच के भाग गए, लेकिन ये जो पिंगले थे वो पकड़े गए। तो जब वो पकड़े गए तो यहाँ पे ब्रिटिश तो छोड़ेगी नहीं, तो ब्रिटिश ने क्या कर दिया, ये जो पिंगले थे इनको क्या कर दिया, हैंग टिल डेथ, यानी कि फांसी की सजा सुना दी। आप जानते हो ब्रिटिश के पास एक ही तो हथियार था, फांसी दे दो, सीधा सी बात है, ठीक है। तो वो क्या करने, बहुत सारे रिवॉल्यूशनरीज को उन्होंने फांसी दिया, आप जानते होंगे बहुत सारे लोग अनगिनत। तो उन्होंने क्या कर दिया, इनको फांसी की सुना दिया। बट रश बिहारी बोस जो थे वो कैसे ना कैसे बच के भाग गए। एंड भागने के बाद कहाँ पहुंच गए, जापान पहुंच गए। तो कैसे भी बच के निकल के वहां पे वो कहाँ पे निकल गए, जापान में निकल गए। एंड जापान में फिर वहां से रहते हुए भी उन्होंने बहुत सारे रिवॉल्यूशनरी वर्क यानी कि क्रांतिकारी वाले वर्क वहां पे उन्होंने स्टार्ट किया जापान के अंदर से ही। सोचो कितना ज्यादा उनके अंदर डेडिकेशन था हमारे कंट्री के लिए, ठीक है। अब रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट जो था कहीं ना कहीं हर कंट्रीज में एक्टिव था, जैसे कि हम इंडिया में तो हैं, लेकिन इंडिया के बाहर भी जितने व्यक्ति थे जो इंडिया से बच के गए हैं या फिर इंडिया के बाहर जो पहले से बसे हुए हैं जिसका इंडिया के लिए प्रेम है, तो उनका जो एक्टिवनेस था वो बहुत अच्छा था। और वो रिवॉल्यूशनरी का काम वहां से भी, यानी दूर देश से भी रिवॉल्यूशनरी का काम जो है हमारे देश के लिए हो रहा था। तो बर्लिन में यहाँ पे एक वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय व्यक्ति थे, भूपेन दत्ता थे एंड साथ ही में हरदयाल। तो उन्होंने एंटी ब्रिटिश प्लान्स तैयार किए थे ताकि ये जो जर्मन फॉरेन मिनिस्ट्री है वो, देखो अभी जर्मनी में आपको पता है कि उस टाइम पे हिटलर वगैरह का शायद शासन था, तो उन्होंने जर्मन जो मिनिस्ट्री था उसके साथ में मिलकर क्या किया था, एक प्लान तैयार किया था एंटी ब्रिटिश की, किस प्रकार हम ब्रिटिश को वहां से हटाएंगे। तो 1915 में, ठीक है ना, 1915 में तो शायद हिटलर नहीं थे मेरे हिसाब से, मुझे इतना आइडिया नहीं है हिस्ट्री का, क्योंकि आप जानते हो कि I am not a proper historian, लेकिन फिर भी हम आपको पूरा डेडिकेशन के साथ पढ़ाते हैं। तो यहाँ पे 1915 की बात है, तो उस टाइम पे जो भी ब्रिटिश के, माफ कीजिएगा, जर्मनी के जो भी गवर्नमेंट रहेंगे उनकी हेल्प से यहाँ पे यहाँ पे वो लोग एंटी ब्रिटिश प्लान बनाने लगे। तो 1915 के टाइम पे महारान्द्र महेंद्र प्रताप, ये आपको नाम याद रखना है, महेंद्र प्रताप हो गए, बरकतुल्ला हो गए और साथ ही में ओबैदुल्ला सिंधी, ठीक है, उन्होंने क्या किया था, एक प्लान तैयार किया था, एस्टेब्लिश किया था एक प्रोविजनल गवर्नमेंट, जो कि क्या रहेगा, काबुल में एक जगह है, आप जानते हो अफगानिस्तान काबुल में एक जगह है, तो वहां पे रहते हुए उन्होंने एक ब्रिटिश के खिलाफ एक फ्री इंडिया का गवर्नमेंट, प्रोविजनल गवर्नमेंट का यहाँ पे प्लान रेडी किया कि अगर इंडिया फ्री हो जाएगा किस प्रकार से एक प्रोविजनल गवर्नमेंट चलाया जा सकता है, उस प्रकार से ये जो प्लान है वो रेडी किया गया। क्लियर है? तो यही सब चीज था दोस्तों किसके अंदर, गदर मूवमेंट के अंदर, और इतनी सारी चीजें और इतनी सारी घटनाएं जो है इस गदर आंदोलन के बीच हुई थी। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि गदर मूवमेंट क्या है, कौन कौन से व्यक्ति थे, इनमें क्या क्या चीजें हुई, ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं हमारे दूसरे टॉपिक की तरफ। आज का दूसरा टॉपिक और आज का आखिरी टॉपिक जिसका नाम जैसे मैंने बोला काकोरी कंस्पिरेंसी। तो ये है क्या? तो काकोरी एक्चुअली एक जगह है, काकोरी, ठीक है। तो इसका क्या कंस्पिरेंसी रहा है ये हम लोग डिस्कस करेंगे, कंस्पिरेसी। अब यहां पे एक चीज है, जैसे कि आप जानते हो कि काकोरी एग्जैक्टली एक जगह का नाम है जो यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में बिलोंग करता है। तो यहां पे क्या हो गया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट बहुत ट्राई कर चुका था, जो उसके हत्थे आ रहा था, जो उसको पकड़ में आ रहा था, वो उसको फांसी की सजा सुना दे रहे थे। यानी कि कहीं ना कहीं ब्रिटिश बहुत ज्यादा अपनी तरफ से ट्राई कर रहा था कि ये जो रिवॉल्यूशनरी वाले काम हो रहे हैं, या ये क्रांतिकारी वाले जो काम हो रहे हैं, इंडिया के लोग यानी कि मरने के लिए तैयार है आज़ादी के लिए, तो इस प्रकार के काम हो रहे थे। तो ब्रिटिश कहीं ना कहीं यार एक थक चुका था कि यार ब्रिटिश ने बहुत ट्राई किया लेकिन फिर भी ये कंट्रोल में नहीं हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हो गया कि आप जानते हो कि हमारे जो महात्मा गांधी थे, तो उन्होंने भी बहुत ज़्यादा प्रयत्न किया था अपने अलग अलग मूवमेंट से, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट उसमें शामिल है, तो इस प्रकार के कई सारे मूवमेंट उन्होंने किए थे, ठीक है ना, महात्मा गांधी ने। बट इस चीज़ से जो यंगस्टर थे वो खुश नहीं थे। यंगस्टर जो थे वो गर्म खून वाले, तो महात्मा गांधी का जो तरीका था वो भाई शांति तरीका, नॉन वायलेंस, भाई हमको हिंसा नहीं करना है, हम हम आंदोलन करेंगे, ये करेंगे, भूख हड़ताल करेंगे, इस प्रकार की चीज़ें गांधी जी बिलीव करते थे। लेकिन कुछ यंगस्टर ऐसे थे जो भाई हमको सीधा उड़ाना है, इस प्रकार की चीजें उनके अंदर थी। तो यंगस्टर जो है महात्मा गांधी की बातों से एग्री नहीं करते थे, बहुत सारे ऐसी चीजें हुए थे। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग का ध्यान बट चुका था, डाइवर्ट हो चुके थे। तो उसमें से बहुत सारे ऐसे रिवॉल्यूशनरी थे, यंग रिवॉल्यूशनरी क्रांतिकारी जो लोग थे उस टाइम पे, जैसे कि चंद्रशेखर आजाद, इनका नाम तो हम जिंदगी भर नहीं भूल सकते। चंद्रशेखर आजाद हो गए, राम प्रसाद बिस्मिल हो गए, योगेश चैटर-, चैटर्जी हो गए, फिर, अ, सचिंद्र नाथ सन्याल हो गए, और ऐसे बहुत सारे यंग जो रिवॉल्यूशनरी थे उस टाइम पे उन्होंने क्या किया, वो एक साथ मिलके आ गए, इकट्ठा हो गए और उन्होंने अपना रास्ता चुना आजादी पाने का। तो एक टाइम आया 9 अगस्त 2000, माफ कीजिएगा 1925, ठीक है ना, तो आप बोलोगे सर 2000 कहां से आ गया, ठीक है। तो एक टाइम आया 9 अगस्त, <clears throat> ध्यान से सुनना दोस्तों, 9 अगस्त का दिन था और जो डेट था वो था 1925, यानी 1925 की एक बात है। 9 अगस्त 1925 के दिन क्या हो गया यहाँ पे कि उन्होंने, यानी कि जो मैंने इतने सारे नाम अभी लिया ना, चंद्रशेखर आजाद लिया, राम प्रसाद बिस्मिल हो गए, योगेश चैटर्जी हो गए, सचिंद्र सन्याल हो गए, ये सब और साथ ही में कुछ और रिवॉल्यूशनरी मिलकर डिसाइड किया कि हम जो है ट्रेन लूटेंगे, ठीक है। तो ट्रेन लूटने का उन्होंने एक प्रोग्राम बनाया और वो ट्रेन जो थी वो ब्रिटिश गवर्नमेंट की ट्रेन थी जो कि एक ट्रेजरी के साथ भरी हुई थी, यानी कि खजाना उसमें भरा हुआ था, ठीक है ना, यानी कि जो भी पैसा जो खजाना था वो ट्रेन जो है वो लेके जा रही थी। और काकोरी रेलवे स्टेशन, ये जो है ना काकोरी एक जगह का नाम है जैसे मैंने बोला, तो काकोरी रेलवे स्टेशन के नजदीक में जब वो स्ट्रेश-, अ, ट्रेन जो है जब पास होने लगी, ये जो स्टेशन है इसके नजदीक से जब ट्रेन पास होने लगी तब उन्होंने क्या किया, ये ट्रेन को लूटा। और ये जो जगह है ना, ये, अ, जो काकोरी रेलवे स्टेशन को जगह है जो है ना वो यूपी में आता है, यानी कि उत्तर प्रदेश में आता है। तो जब वो ट्रेन वहां से जा रही थी तब इन्होंने क्या किया, वो ट्रेन को लूटा, खजाना लूट लिया। और इसीलिए ये जो काकोरी जगह है उसका एक नाम पड़ गया काकोरी कंस्पिरेसी, यानी कि एक अनोखा चीज हो गया यहाँ पे भाई, कुछ अलग चीज हो गया, ऐसा पहली बार हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे काकोरी कंस्पिरेसी एक नाम रख, रख दिया गया एंड उसी की वजह से फिर गवर्नमेंट भी भाई टेंशन में आ गई, भाई क्या हो गया। तो गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे एक्शंस लिए। कौन सी government, British government, Britishers officers ने बहुत सारे एक्शन लिए एंड उसी टाइम पे बहुत सारा एक्शन लेने के बाद उन्होंने बहुत सारे क्रांतिकारियों को क्या कर दिया, अरेस्ट कर दिया। बहुत सारे रिवॉल्यूशनरी को उन्होंने अरेस्ट कर दिया, बहुत सारे लोग को क्या कर दिया, जेल में डाल दिया। तो जैसे कि उन्होंने, अ, अशफाकुल्ला खान हो गए, राम प्रसाद बिस्मिल हो गए, रोशन सिंह हो गए, राजेंद्र लहरी हो गए, उनको क्या कर दिया गया, जेल में डाल दिया, प्रिजन में डाल दिया गया, उनको सजा सुना दी गई। और लेकिन यहाँ पे एक जो व्यक्ति थे <clears throat> जिनका नाम था चंद्रशेखर आजाद, वो लेकिन इनके हाथों में नहीं आ पाए और वो एस्केप होके भाग गए, ठीक है ना, आप जानते हो एस्केप हो गए, बच के वहां से निकल गए, ठीक है ना। देखो भागना ये वर्ड मेरे को सुटेबल नहीं लगता है क्योंकि वो डर के नहीं भागे, वो डर के इसलिए नहीं भागे क्योंकि वो किसी चीज़ से डरते नहीं थे। ऐसे महान महान जितने भी रिवॉल्यूशनरी रहे वो कभी अपने जान को बचाने के लिए नहीं भागे, वो इसलिए भागे क्योंकि अगर हम जिंदा रहेंगे तभी हम लोग रिवॉल्यूशनरी वाला काम जो है आगे भी बढ़ा सकते हैं और हमारे देश को आज़ादी दिला सकते हैं, इस चीज़ के लिए गए। तो वहां से वो एस्केप होकर निकल गए और धीरे-धीरे आगे की जो स्टोरी है वो हम लोग कंटिन्यू करेंगे कि उसके बाद क्या हुआ और कौन सी टॉपिक्स है। जैसे कि आपको पता है एच एस आर ए, ये तो नाम आपने सुना होगा, H S R A नहीं सुना है तो मैं आपको बता दूंगा। भगत सिंह का तो नाम आपने सुना होगा। तो भगत सिंह एक ऑर्गेनाइजेशन को लीड करते थे, आप जानते हो। तो एक एसोसिएशन था जिसका नाम था Hindustan socialist republican association, H S R A, ठीक है ना। बहुत पुरानी स्टोरी है इसके पीछे। तो ये सब चीज़ क्या हुआ, चंद्रशेखर आजाद भी उसमें थे, ठीक है, भगत सिंह के साथ। तो ये सब चीज़ क्या हुआ, ये स्टोरी आने वाली है दोस्तों, लेकिन आज इसको हम नहीं पढ़ेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर फोर में। जो अगला लेक्चर फटाफट से हर दिन आपको पता है मैं वीडियोस बना देता हूं आपके लिए, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, आपको बस थोड़ा सा इंतजार करना है, आपको अगले ही दिन में यानी लेक्चर नंबर फोर मिल जाएगा, जिसमें हम भगत सिंह के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो है डिस्कस करेंगे। साथ ही में यहाँ पे और सूर्य कुमार सेन जो थे वो उनके भी आ, बारे में पढ़ेंगे, बहुत मज़ेदार व्यक्ति रहे। तो ये सब चीज़ आएगा हमारे अगले लेक्चर में, तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और प्यार दिखाते रहना। तो इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो समाप्त करूंगा, जिसमें हमने गदर मूवमेंट और काकोरी कॉन्स्पिरेसी को एकदम डिटेल में पढ़ लिया है और उम्मीद करता हूं हर चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। तो प्लीज़ हमें कॉमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर करो और बताओ कि कितने बेहतरीन चीज़ें, इंफॉर्मेशन, हिस्टोरिकल वाली चीज़ें हमको पता चल रही है जो आज के पहले कभी सुनी नहीं, क्योंकि लोग कैसे भी करके बस रीड करके चले जाते हैं, लेकिन हम आपको पूरा प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करते हैं ताकि आपको हिस्ट्री के बारे में पता रहे, क्योंकि हिस्ट्री जो पढ़ता है वही हिस्ट्री क्रिएट भी करता है, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। तो फटाफट से सारे दोस्तों को शेयर कर देना एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साथ में एक बेल आइकन होता है उसके बाजू में, उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.